हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं gambheer sir आप सभी का wi fi classes यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस तरह से रेड कलर में wi fi classes आ रहा होगा, उसे सब्सक्राइब कर लें और उसके सामने आने वाले बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको मेरी वीडियो का रेगुलर अपडेट मिलता रहेगा। ये प्रॉफिट एंड लॉस का जो पार्ट सिक्स है, इससे पहले मैं आपको पांच पार्ट अपलोड कर चुका हूँ प्रॉफिट एंड लॉस से संबंधित, जिसमें हमने अलग अलग टाइप के जो क्वेश्चन थे जो गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव exam में आपसे पूछे जा सकते हैं उनको सॉल्व किया था विदाउट ट्रिक एंड फार्मूला के, ओनली concept बेसिस। ये वीडियो आठ से दस मिनट की होगी, जिसमें आप इन तीन या और भी एक दो क्वेश्चन बहुत ही ईजी वे में जो आप ट्रिक वगैरह यूज़ करते थे और फिर exam के जा, अंदर जाकर ये भूल जाते थे कि कब प्लस यूज़ करना है कब माइनस, तो उस तरह के झंझट से आपको मुक्त हो जाना है। ठीक है, इस वीडियो के अंदर आपको जो भी एक रूट मैप बनाना सीख गया और वो अभी सीख जाएगा थोड़ी देर में, दस से बारह सेकंड में वो इस तरह के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकता है। लेकिन मैं अभी आपको धीरे धीरे ही समझाऊंगा, जिससे कि आप स्लो मोशन में उसे आसानी से सीख जाओ, फिर आप अपनी प्रैक्टिस करोगे तो आठ से दस सेकेंड ही लगेंगे। क्लियर? तो मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि किसी वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो हमें कितने परसेंट एज्यूम करना है, सौ परसेंट मान लेना है। कितना होता है? सौ परसेंट। जैसे मैंने लिख दिया कि क्रय मूल्य जो है वो किसी भी वस्तु का कितने परसेंट होता है, सौ परसेंट। पहला क्रय मूल्य, क्योंकि इसमें घुमाता है, ये कर दें वो कर दें ये कर दें, तो वास्तविक क्रय मूल्य क्या होगा। क्वेश्चन है, एक दुकानदार किसी वस्तु को दस प्रतिशत लाभ से बेचता है, सौ परसेंट की यदि खरीदेगा और उस पर दस परसेंट का उसे लाभ कमाना है तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? फर्स्ट विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? पहली कंडीशन क्रय मूल्य सौ परसेंट, विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? दस परसेंट का लाभ कमाएगा तो एक सौ दस। आगे क्या कह रहा है, यदि वह इसे चार परसेंट कम में खरीदे तो पहले उसने सौ परसेंट में खरीदी थी, अब चार परसेंट कम में खरीदेगा तो क्रय मूल्य सेकंड लिख दिया, क्रय मूल्य सेकंड, तो चार परसेंट कम में खरीदेगा तो कितने की खरीदेगा? छियानवे प्रतिशत की। ठीक है, चार प्रतिशत कम में खरीदे। आप बनाते चलोगे ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते exam के अंदर। फिर कह रहा है और सौ रुपये अधिक में बेचे, पहले कितने का बेचा था, विक्रय मूल्य कितना था, एक सौ दस प्रतिशत, तो अब नया विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य सेकंड। क्या कह रहा है, सौ रुपये अधिक में बेचे, पहले एक सौ दस प्रतिशत की बेची थी, उसमें प्लस में कितने रुपए, बीस, सॉरी सौ रुपये अधिक में बेचे, कितने रुपए अधिक में बेचे, सौ रुपये, तो ये एक सौ दस में सौ ऐड कर देंगे रुपए, ये परसेंट है। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, तो उसे पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है।
ये मैंने विक्रय मूल्य सेकंड निकाला है। लाभ हानि किस पर होते हैं हमेशा? क्रय मूल्य पर। तो क्रय मूल्य सेकंड क्या है? छियानवे प्रतिशत। इस छियानवे पर ही तो उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होगा, ठीक है। पहले बोला था हमने क्रय मूल्य सौ परसेंट है, उस पर दस परसेंट का लाभ से बेचेगा तो एक सौ दस। फिर कह रहा है नहीं वो चार परसेंट कम में खरीदे तो क्रय मूल्य सेकंड सौ में से चार गया तो छियानवे। और फिर कह रहा है यदि उसे वो सौ रुपये अधिक में बेचे तो पहले कितने की बेची? एक सौ दस की, अब उसमें सौ रुपये ऐड कर देंगे, अगर कम की बेचता तो माइनस कर देते। तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ होता है? पच्चीस प्रतिशत का। तो क्रय मूल्य पर होगा लाभ। क्रय मूल्य सेकंड कितना है? छियानवे। पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक चौथाई का लाभ। तो छियानवे का एक चौथाई होता है चौबीस परसेंट। कितना हो जाएगा? चौबीस। छियानवे का जब पच्चीस परसेंट निकालोगे तो चौबीस होगा। अब इस पर लाभ हो रहा है छियानवे पर, तो छियानवे प्लस चौबीस कितना हो गया विक्रय मूल्य सेकंड। छियानवे प्लस चौबीस करेंगे तो कितना हो गया? एक सौ बीस परसेंट। ये विक्रय मूल्य सेकंड हमने यहाँ से निकाल दिया और ये विक्रय मूल्य सेकंड ये भी है, तो दोनों ही ये क्या होते हैं? बराबर। तो 120 परसेंट में इसको ऐड कर देंगे, वो बराबर कर देंगे 110 परसेंट प्लस सौ। ये 110 जब इधर की तरफ आएगा तो क्या बचा? 120 माइनस एक सौ दस, दस परसेंट बराबर कितना? सौ। दस परसेंट बराबर सौ तो कितना गुना? दस गुना। तो पूछा क्या है? तो उस वस्तु का वास्तविक क्रय मूल्य, वास्तविक क्रय मूल्य सौ परसेंट होता है, इसमें भी दस का गुना कर देंगे, कितना गुना आया है? दस गुना। तो अपना आंसर कितना आ गया? सौ में दस का गुना किया तो एक हज़ार। इस तरह से हमने बहुत ही ईजी वे में इस तरह के क्वेश्चन को इजीली कर लिया है। अब एक और क्वेश्चन मैं आपको, सेकंड क्वेश्चन इसी तरह का है, तीन क्वेश्चन का सेट मैंने आपको बनाया है इस वीडियो में, जिससे कि मैं आपको आसानी से इस टॉपिक को क्लियर करा दूं और आप ट्रिक वगैरह के जो झंझट है उससे मुक्त हो जाओ। क्लियर? सेकंड क्वेश्चन है, यदि किसी फ्रिज को 20% लाभ से बेचा जाए, क्रय मूल्य फर्स्ट कितना है? 100% और 20% लाभ से बेचा जाए तो कितने की बेचेंगे? 120% की बेचेंगे। लेकिन उसे 10% कम में खरीद कर, तो पहले 100 की खरीदा गया था तो अब कितने की खरीदेंगे? 10% कम का मतलब 90% में, 10% कम में खरीद कर और छत्तीस रुपये कम में बेचकर, तो पहले 120% की बेचा था, अब कितने की बेचेंगे? 120% माइनस छत्तीस, क्योंकि कम की बोल रहा है, छत्तीस रुपये कम तो मतलब घटाएंगे, और अगर ज़्यादा के लिए बोलता तो प्लस करते। सपोज आप पहले 120 की बेच के आए किसी चीज़ को, अब कह रहा है कि नहीं छत्तीस रुपये कम में बेचो, तो आप घटाओगे ही। तब हमें कितने का लाभ प्राप्त होता है? बीस प्रतिशत का। अब देखो लाभ कहाँ पे होगा? क्रय मूल्य सेकंड पर होगा, जैसे लास्ट क्वेश्चन के अंदर बताया था। तो नब्बे का बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब कितना होता है? पांचवा हिस्सा। नब्बे का पांचवा हिस्सा यानी कि पाँच का भाग देंगे तो कितना हो जाएगा? अठारह। यानी कि नब्बे पे कितने का फायदा हो रहा है? अठारह का। तो विक्रय मूल्य सेकंड कितना बन गया? नब्बे प्लस अठारह, एक सौ आठ प्रतिशत। ये हमने बना लिया यहाँ से नब्बे पर बीस परसेंट का फ़ायदा करके, और ये विक्रय मूल्य हमने पहले बना लिया था, तो दोनों ही ये क्या होंगे बराबर, एक सौ बीस परसेंट माइनस छत्तीस। अब देखो एक सौ आठ को जब इधर भेजेंगे तो किसका हो जाएगा माइनस का, पक्षांतरण करेंगे तो एक सौ बीस में से एक सौ आठ घटाए तो कितना हो गया बारह परसेंट, ये इधर की तरफ आएगा तो किसका हो गया प्लस का, तो बारह परसेंट बराबर छत्तीस, तो कितना गुना तीन गुना, बारह तिया छत्तीस, तो सौ परसेंट में भी कितने का गुना कर देंगे तीन का, सौ का गुना तीन से किया तो कितना हो गया तीन सौ रुपये। इस तरह से इसी रूट मैप में आपने बस वो लिखते जा रहे हो, क्वेश्चन होता जा रहा है, क्योंकि वहाँ ट्रिक exam के अंदर भूल जाते हैं, उल्टा सीधा घूम के आ गया प्लस का माइनस का, तो फिर रॉन्ग आंसर आता है। क्लियर? तो इस तरह से आपने दो क्वेश्चन को इस तरह से कर लिया, और ये अगला क्वेश्चन है वो भी आप इजीली कर लोगे जैसे मैं करा रहा हूँ। और अगर ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड को इस चैनल पर जोड़ें, जिससे कि वो भी अपना free of cost mathematics easy way में और हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ सीख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई कार बीस प्रतिशत लाभ पर बेची जाए तो फर्स्ट क्रय मूल्य हमें कितना मान लेना है सौ परसेंट। ठीक है, बीस प्रतिशत लाभ पर बेची जाए तो हम ज़्यादा की बेचेंगे इधर की तरफ, ज़्यादा के लिए आपको इधर चलना है, अगर कम के लिए बोलता तो इधर की तरफ लिखते। सौ प्रतिशत क्रय मूल्य कितने की बोल रहा है, बीस प्रतिशत लाभ पर बेची जाए तो कितने की बेचेंगे एक सौ बीस की, लेकिन दस प्रतिशत सस्ता खरीद कर, तो पहले सौ परसेंट की खरीदी है तो अब कितने की खरीदेंगे, अगर सस्ती खरीदनी है तो नब्बे की खरीदेंगे, और पहले से बारह रुपये कम में बेचकर, तो पहले एक सौ बीस परसेंट की बेची है तो अब कितने की बेचेंगे एक सौ बीस परसेंट माइनस बारह, कम की बोल रहा है। तीस प्रतिशत का लाभ होता है तो किस पर होगा क्रय मूल्य सेकंड पर होगा तीस परसेंट का, तो नब्बे का तीस प्रतिशत क्या होगा नौ तिया सत्ताईस, तो नब्बे पर कितने का फायदा हो गया सत्ताईस का, नब्बे और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ सत्रह, ये क्या हो गया विक्रय मूल्य सेकंड, एक सौ सत्रह आ गया क्योंकि नब्बे पर सत्ताईस का फायदा हो रहा है तो एक सौ सत्रह बराबर इसके होगा एक सौ बीस परसेंट माइनस बारह, ये भी विक्रय मूल्य सेकंड है और ये भी विक्रय मूल्य सेकंड है, दोनों क्या होंगे बराबर। एक सौ सत्रह को उधर भेजते हैं तो किसका हो जाएगा माइनस का, एक सौ बीस में से एक सौ सत्रह गई तो तीन परसेंट, बारह को इधर लाते हैं तो किसका हो जाएगा प्लस का, तो तीन परसेंट बराबर बारह, तो कितना गुना चार गुना, तीन चौका बारह। ऐसे ही क्रय मूल्य जो सौ परसेंट है उसमें भी कितने का गुणा कर देंगे चार का, तो सौ का गुणा कितने से कर दिया चार से, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या आ गया चार सौ। इस तरह से आपने क्वेश्चन को इजीली सॉल्व करना सीखा है। अगर आपको क्वेश्चन में कुछ मॉडिफाई मैं और कर देता हूँ कि जैसे मैंने जितने भी क्वेश्चन कराए वो आपको पहले लाभ लाभ देके कराए थे, ठीक है, तो आप भी चेंज कर सकते हो। जैसे आपको क्रय मूल्य पता है सौ परसेंट, फिर कह रहा है यदि उस वस्तु पर दस परसेंट की हानि होती है तो आप उसको इधर ही बेचोगे, तो सौ पर दस की हानि हो रही है तो कितने की बेचोगे नब्बे की।
फिर कह रहा है यदि उस वस्तु को 20 प्रतिशत अधिक में भी खरीदा जाता तो आप कितने की खरीदते, क्रय मूल्य सेकंड कितना होता, 100 प्लस 20 परसेंट अधिक में खरीदते तो 120, ऐसे लिखते। फिर आगे भी कुछ कंडीशन दे रखी है, तो आप ये वाला ऐसे मान लो कि यहाँ पर है, अगर अधिक के लिए बोलेगा तो मैं इधर की तरफ लिखूंगा और अगर कम के लिए बोलेगा तो मैं इधर की तरफ लिखूंगा। क्रय मूल्य फर्स्ट और सेकंड आप लिख सकते हो। इस तरह से मैंने आपको तीन क्वेश्चन का सेट इस वीडियो के अंदर क्लियर कराया है। आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड को इस चैनल पर जोड़ सकते हो। मैथमेटिक्स, साइंस और रीजनिंग और इलेक्ट्रिकल टेक्निकल इस चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकते हो। जो भी कॉम्पिटिटिव exam का मैटर है वो exam के टॉपिक वाइज ही मैं आपको अपलोड कराता हूँ, ठीक है। सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे Telegram channel wifi classes से आप जुड़ सकते हो, जिससे कि वहाँ से आप Pdf फ़ाइल डाउनलोड कर पाओगे। और जो भी Facebook page wi fi classes या ग्रुप rrb je 2019 से जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं, ठीक है। So thank you for watching my video.